नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड uttarPradesh की खबरों पर। चंपावत में देर रात खाई में गिरी कार, तीन लोगों की हुई मौत, एक की हालत गंभीर। चंपावत जिले में पाटी देवीधुरा मार्ग में गर्स लेख के पास एक ऑल्टो कार गुरुवार देर रात अनियंत्रित होकर 400 मीटर गहरी खाई में जा गिरी। वाहन में सवार तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि गंभीर रूप से घायल एक महिला को हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। जल स्तर बढ़ने से भागीरथी के टापू पर फंसे 22 मजदूर, देवदूत बन एसडीआरएफ और पुलिस ने निकाला बाहर। भागीरथी नदी के बीच टापू पर फंसे 22 मजदूरों के लिए पुलिस व एसडीआरएफ देवदूत बनकर सामने आई। सिंचाई विभाग के यह मजदूर अस्थायी रूप से नदी के बीच बने हुए टापू में रह रहे थे, जो भारी बारिश के कारण नदी का जलस्तर बढ़ने से वहां फंस गए। सूचना पर सीओ अनुज कुमार के नेतृत्व में मनेरी पुलिस और एसडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची। टीम ने जान जोखिम में डालकर सभी मजदूरों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया है। यमुनोत्री धाम से लौटते समय तीर्थ यात्री की हार्ट अटैक से हुई मौत, घोड़े से गिरकर एक और यात्री की जान गई। तीर्थ यात्रियों की हार्ट अटैक से मौत के मामले दो दिन से थमने के बाद फिर शुरू हो गए हैं। गुरुवार देर रात को यमुनोत्री धाम से लौट रहे एक तीर्थ यात्री की हार्ट अटैक से मौत हो गई, जबकि एक तीर्थ यात्री की घोड़े से गिरने की वजह से मौत हो गई। यमुनोत्री धाम में तीर्थ यात्रियों की हार्ट अटैक से मौत का आंकड़ा 12 पहुंच गया है। श्री हेमकुंड साहिब के लिए 19 मई को रवाना होगा पहला जत्था, 22 मई को खोले जाएंगे कपाट। 22 मई को आरंभ हो रही सिखों के प्रमुख तीर्थ स्थान उत्तराखंड में पांचवें धाम के रूप से पहचाने जाने वाले श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा के लिए पहला जत्था 19 मई को ऋषिकेश से रवाना होगा। श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा के लिए सभी तैयारियां पूर्ण कर ली गई हैं। गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब मैनेजमेंट ट्रस्ट के उपाध्यक्ष नरेंद्रजीत सिंह बिंद्रा ने बताया कि यात्रा के पैदल मार्ग को खोलने का कार्य भी अंतिम चरण में है। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।